नमस्कार दोस्तों मैं हूँ तुशार कोठारी और यह खबर तुड़े में आपका सागत है मोहंदास करमचंद गांधी यानि महात्मा गांधी को आम तोर पे लोग राष्ट बिता कहते हैं लेकिन क्या वो राष्ट बिता हैं इस विशे पे मेरा यह लेख आपके सामने है लेख का शिर्षक है कोन हो सकता है इस राष्ट का पिता देश में युगो युगो से पूजित मर्यादा पुर्शोत्तम राम की लंका विजय के बाद लक्ष्वन जी ने उन से कहा कि अयोध्य जाने की बजाए सोने की लंका में ही रहने में क्या वुराई है तब भगवान राम ने वह जवाब दिया था जो आज तक देश के प्रत्यक व्यक्ति के लिए मार्गर्शक है भगवान श्री राम ने लक्ष्वन से कहा था कि लक्ष्वन ये लंका चाहे सोने की हो लेकिन जननी जन्म भूमी स्वर्ग से भी महान होती है जिस देश में मर्यादा पुर्षत्तम राम जन्म लेते हैं और इस देश को अपनी जन्नी जन्म भूमी बताते हैं उस राष्ट का पिता कौन हो सकता है यह सवाल अब इसलिए उठखड़ा हुआ है कि देश की राजनीती पर कज़ा बनाये रखने के लिए आजादी के बाद से अब तक एक वर्ग द्वारा महात्मा गांदी को राष्ट पिता का दर्जा दिया जाता रहा है जब भी कभी इस बाद पर किसी ने आपत्ती उठाने की या वास्तविक्ता को सामने लाने की कोशिश की है देज भर में एक तुफान सा खड़ा करने की कोशिश होने लगती है नेजा ने कहा कहा के बुद्दी जी भी निकल कर सामने आ जाते है और बापू का नाम लेकर रोना धोना मचाना शुरू कर देते है मीडिया में भी एक किस्से जम कर उच्छा ले जाने लगते है तक के लिए राजी नहीं होते है इस मामले में किसी भी सीमा तक हिंसक होने को राजी हो उटते है तब उनका हिंसा और सत्य का आग्रह कहीं गायव हो जाता है वेसे तो इस बात पर भी बड़े मद्वेद है कि देश को सतंता दिलाने में किसका योगदान बड़ा है लेकिन कुछ समय के लिए यह मान भी लिया जाए कि महात्मा गांधी के चर्खे और खादी के कारण देश को सतंता मिल गई लेकिन इस उपलबधी के कारण यह कैसे माना जा सकता है कि महात्मा जी इस महानतम राष्ट के पिता हो गए जिस राष्ट का अस्ति तो हजारो लाखों साल से है जहां राम, क्रश्न, बुद्ध, महावीर, चंद्रगुप्त, चाणक के विक्रमादित जैसे महान व्यक्तियों ने जन्म लिया और इस भूमी को अपनी माता माना जिस भूमी पर उस भरत ने जन्म लिया जिसके नाम पर इस देश का नाम भरत वर्ष रखा गया गर आजा भरत इस राष्ट के पिता का दर्जा नहीं पा सका तो क्या महात्मा गांदी इन सारे महान व्यक्तियों से भी अधित महान थे कि वे इस राष्ट के पिता के ला सकते हैं क्या इस देश के लोगों को राम करश्न बुद्ध मावी रादी की पूजा छोड़कर बापू के मंदिर बना लेने जाए इस महांतम और दुनिया के सबसे प्राचीन राष्ट का कोई पिता हो ही नहीं सकता इस देव निर्मित भारत भूमी को तो देवताओं तक ने अपनी मातर भूमी बनाया है इस जन्नी जन्म भूमी का किसी सामान इमानों को पिता कहना अपने आप में पाप की पराकाश्टा है लेकिन शुद्र राजनीती के चलते आजादी के बाद से आज तक लगातार ये पा बड़ी जल्दी ये समझ लिया कि सत्ता पर लंबे समय तक कब्जा जमाने के लिए कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा जिससे देश के लोग भ्रह्म में पड़े रहें और कांग्रेस को चुनते रहें कांग्रेस तो सत्ता से भार थी कांग्रेस को चुनते रहें महात्मा गांधी तो सत्ता से भार थे ही नाथु राम गोडसे ने उनके हत्या करकर उनने शहीद बना दिया कांग्रेस के Č Advino इपर लेते होए से शा्ma गांधी को देश का राष्ट पिता कहना शुरू कर दिया और सबसे महत्व Kevin अधियास में उसे पढ़ाय जाने लगा कि कर दिया सुप追踏ohl प्रक्तों और काले पानी की सजा भुगतने और फासी के फंदे पर चड़ जाने वाले शहीदों तक को महतोहीन बना दिया गया बापू के चित्र को चुनाओ जीतने की ग्यारंटी बना दिया गया और महात्मा जी का कापी राइट उस कांग्रेस ने अपने पास रख लिया ज लेकिन देश की आजादी के सत्तर साल गुजर जाने के बाद अब समय आ गया है कि इस पुरानी घिसी-पिटी माननेता ओपर पुनर विचार किया जाए महात्मा जान्दी ने निश्चित तोर पर देश के आजादी के लिए एंसक लड़ाई का एक नया रास्ता ढूंडा था लेकिन अब इस बात का ठोस तत्यों और तरकों के आधार पर निर्पेक्ष विशलेशन किया जाना चाहिए कि देश की आजादी में किसका कितना योगदान था और वास्तों में आजादी मिली किस वज़े से चंद्रिशेगर आजाद धगत सिंग, सुभाष चंदोस और वीर सावरकर जैसे क्रांतिकारियों का इस आजादी में योगदान गांधी जी से कम था या अधिक और के ऐसे देशभक्तों के साथ अभी तक अण्या नहीं हुआ है देश के नोटों पर सिर्फ गांधी ही छाय हुए नोट पर सुभास है आजात्यों नहीं है देश की नई पीडी को तथ्छात्मक सत्य बताए जाने चाहिए गांधी वाधी अंतिidän सत्य नहीं है और इसलिए गांधी जी के बारे में प्रतिकूल विचार रखना कोई अपराद नहीं है गांधीवादियों के मुताबिक अगर देश के आजादी गांधी के प्रयोत्नों का परिणाम है तो इसके विप्रित पिचार वालों की मान्यता यह है कि गांधी बात पर चल कर देश को फायदे की वज़ा नुक्सान अधिक हुआ है यही कारण है कि खादी दिखावे की चीज ही बनी रही उपयोग की नहीं बन पाई गांधी जी की नीतियों के आलोच ना कर देना एसा भी गुना नहीं है कि माफी मांगना पड़े बच्चों को यह सिखा जाना चाहिए कि महांतम राष्ट के हम सब बच्चे हैं और इसका पिता तो भगवान भी नहीं बन सकता इस देश का कोई राष्ट पिता नहीं हो सकता तो दोस्तों मेरा इलेख आपको किसा लगा यदि आपको यह अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चेनल इखबर टूड़े को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चेनल पर लगने वाले नए वीडियो को देख सकाल